नमस्कार दोस्तों दोस्तों chandigarh मोहाली स्थित chandigarh university के हॉस्टल में लड़कियों के वीडियो बनाकर उन्हें कथित तौर पर लीक करने का मामला सामने आया है। वीडियो बनाने का आरोप हॉस्टल में रहने वाली एक लड़की पर है। पुलिस ने आरोपी लड़की को गिरफ्तार कर लिया है और मामले की जांच की जा रही है। मामले की जानकारी मिलने के बाद रात में यूनिवर्सिटी कैंपस में भारी संख्या में छात्रों ने जुटकर प्रदर्शन किया। वीडियो में देखा जा सकता है कि छात्रों की भारी भीड़ कैंपस में प्रदर्शन कर रही है और हमें न्याय चाहिए, we want justice के नारे लगा रही है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर छात्रों को शांत कराने की कोशिश की। मोहाली के SSP Vivek Soni के हवाले से न्यूज एजेंसी एएनआई ने लिखा है कि एक मामला सामने आया था कि हॉस्टल में रहने वाली एक लड़की ने कोई वीडियो बनाया है। इसके बाद एक अफवाह फैल गई कि दूसरी लड़कियों का भी वीडियो बनाया गया है। इसके बाद छात्रों ने प्रदर्शन किया था। इस मामले में एफआईआर दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार किया कर लिया गया है। अभी मामले की जांच की जा रही है। आपसे अपील है कि किसी तरह की अफवाह पर ध्यान न दें। उन्होंने कहा कि अभी तक केवल उसी लड़की का वीडियो आया है और किसी भी लड़कियों लड़कियों का कोई वीडियो उसके फ़ोन में नहीं मिला और उन्होंने कहा कि अभी हम जांच कर रहे हैं और अफवाहों पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने इस बात का भी खंडन किया कि लड़कियों ने गलत कदम उठाने की कोशिश करी। उन तीन लड़कियों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसी कोई भी घटनाएं नहीं घटित हैं। एक लड़की बेहोश ज़रूर हो गई थी, इसके बाद उसे हॉस्पिटल ले जाया गया और वो बिल्कुल ठीक है। पंजाब राज्य महिला आयोग की चेयरपर्सन मनीषा गुलाटी ने कहा कि ये मामला गंभीर है, इसकी जांच की जा रही है। मैं यहाँ सभी छात्रों के माता-पिता को आश्वासन देती कि आरोपी को बख्शा नहीं जाएगा। लेकिन इसी के बाद से सोशल मीडिया पर उनकी एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें वो डिबेट में मुस्कुराती नजर आ रही हैं, हंसती नजर आ रही हैं। अब मामले की गंभीरता को जानते हुए भी वो इसको एक मजाक के रूप में ले रही हैं, जो कि बहुत ही निंदनीय और शर्मनाक है। पंजाब के ही शिक्षा मंत्री हरजोत सिंह बैंस ने ट्वीट करके कहा कि मैं chandigarh university के सभी छात्रों के साथ हूं। और केजरीवाल जी ने भी इस वीडियो के बारे में दोषी को कड़ी से कड़ी सजा देने की बात कही और शांति बनाए रखने के लिए कहा। यूनिवर्सिटी से कई वीडियो भी सामने आ रहे हैं जिसमें देखा जा सकता है कि कोई महिला अधिकारी आरोपी लड़के से पूछताछ कर रही है और उसे सच बोलने के लिए कह रही है, लेकिन लड़की मामले के बारे में कुछ ज़्यादा बताती नहीं दिख रही है। वहीं एक अन्य वीडियो में हॉस्टल में रहने वाली अन्य लड़कियां आरोपी लड़की से पूछताछ करती दिख रही है। इस वीडियो में भी आरोपी ने वीडियो बनाने की बात कबूल की है। उससे यह भी पूछा जाता है कि आप क्या वीडियो बनाने के लिए कोई दबाव बना रहा था, तो उसने हाँ भी कहा, लेकिन दबे हुए शब्दों में। और उसने उस लड़के की फ़ोटो भी दिखाई और बताया कि वो लड़का शिमला में रहने वाला है, जिसके कहने पर वो ये वीडियो बता रही थी। जबकि पुलिस वाले इस बात से इनकार कर रहे हैं कि कोई और वीडियोस थी, जबकि सामने वीडियो में वो कबूल करती हुई नजर आ रही है कि उसने लड़कियों की वीडियो बनाई है। क्या छुपाने की कोशिश की जा रही है? क्या इस केस में कुछ दबाव? जैसा कि हमने कई वीडियोस में देखा कि वो अपना गुनाह कबूल कर रही है और लड़कियों के सामने कबूल कर रही है कि, कि हाँ वो वीडियो बनाती थी एक लड़के के कहने पर। क्या ये सबूत काफ़ी नहीं है? स्टूडेंट ये भी कहते हुए नजर आए कि हॉस्टल वार्डन भी इस मामले को दबाने के लिए कह रही थी और स्कूल प्रशासन, कॉलेज प्रशासन भी इसको दबाने की ही बातें कर रहा था, इस केस को दबाया जा रहा है और ऐसा क्यों हो रहा है? आपका क्या कहना है इस बारे में, बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, till then bye bye.